मुंबई के दैसर विदान सभा में एंसिपी के द्वारा बाल दिवस मनाया गया इस मौके पर करीब सैकडो बच्चों ने भाग लिया है हम आपको बता दें कि इस मौके पर आप देख रहा है किस तरह से दान्स का प्रोग्राम किया जा रहा है सभी बच्चे अपने पनी कलाओं से निपूर है करीब महीनों की तैयारी के बाद ये सारे बच्चे अपना जो कला का पर दर्शन कर रहा है इसे साब जाहिर होता है कि एंसिपी इन बच्चों में कितना रूची रखती है फिलानम आपको बता दे कि इस प्रकार का कारकरम एंसिपी पिछले आठ सालों से करती आ रही है एंसिपी का मात एकी उदेश है कि भविश जो है बच्चों से जुड़ी हुई है और आज के बच्चे हमारे आगे के भविश हैं इसलिए उनकी भविश उजल करने के लिए एंसिपी इस प्रकार के कारकरम करती आ रही है दूसरी बात ये भी एंसिपी के दोरा कही गई है कि बच्चे जो है देश के भविश होते हैं आज का दिन जो जवालन नहरुजी ने चुना है उसके लिए NCP के उपाभ्यक्ष हरीश सेटी निजी ने काफी उस्सा वर्दन किया और कहा है कि मैं जवालन नहरुजी के बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कि उन्हों ने इस प्रकार और इस दिन को चुना है जो आज बच्चों के लिए एक अहम दिन माना जा रहा है फिलाल इन सारे बच्चों के बीच में मजी सिन के साथ-साथ बच्चों ने कई तरह की कहानिया प्रसुकित जिससे साब जायर होता है कि बच्चे किस तरह से लोगों को संदेश देना चाहते हैं वहीं इंदजी सिंग ने भी कहा कि आज जो बच्चे हमारे बीच हैं वो हमारे लिए कितना अहम है इससे NCP इस परकार के कारकम को बनार देना चाहती है जिसे आने वाले भाईश में बच्चे आगे बढ़े और उनके मनो बल उनके मनो गती और भी कास कि बात है कि बहुत एक अच्छा परयास है और आज बाल दिवस पे बाल दिवस पे यह जो प्रोग्राम आज़ित किया है दॉक्टर राइस खान ने बहुत बहुत शुपकामना ज़ेजा हूं इतने सारे बच्चों को देखकर हम सबको अपना बच्चपन याद आ गया और हर इंसान के बीच में एक बच्चपना है मैं इसा मानता हूं और आज के दिनों बच्चपना बाहर आना ही चाहिए इसलिए मैं राइस खान जी को फिर से और हरी शट्डी जी को जिनों ने इस प्रोग्राम में बहुत बड़ा स्वयोग दिया देशर तालकार देखने मैं इन सब को बहुत बहुत शुपकामना है देता हूं और ऐसे ही बच्चों के लिए आगे ये परयास करेंगे ऐसी उम्मीद रखता हूं जहीन देखे पंडिक जवरला नेरू जी ने आज का दिन सही चुना है क्योंकि पंडिक जवरला नेरू जी बच्चों से प्यार करते थे वोई बच्चे आज किस तरह से उन्होंने उनका परफर्मेंस दिया है वो आप लोगोंने देखा ही है ये देश के भविशे आने वाले दिनों में ये बच्चे ही अपने देश को तीक कर सकते हैं बाकी सब आये गए लेकिन आने वाले भविशे में देश का अगर अच्छा तो यह बच्चों से ही होगा मैं पंडित जवरलाल नहरु जी को सलाम करता हूं कि उन्होंने जन्म दिन पर उन्होंने बच्चों के लिए मनाया है उनको मैं धन्यवाद देता हूं पंडित जवरलाल नहरु जी को और बच्चों को और राइज भाई को और निसार भाई हमारे विल्लाज देख जी है इंद्रपल सिंग सर्जी को और सभी लोगों को उनके बच्चों को और उनके माता पिताओं को भी मैं धन्यवाद देता हूं आद इस फंक्षन में आकर इस फंक्षन का चार्चन लगाए उन लोगों ने धन्यवाद थैंक्यू